इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो इजराइल के air defence system Iron Dome का नाम तो आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना है। तो एक बार फिर से वो चर्चा में है। पिछले 12 साल से इसने इजराइल को हजारों हमलों से बचाया है, लेकिन अभी जो ताजा हमला उस पर हुआ है उसके बाद इस पर सवाल उठने लगे हैं कि आयरन डोम अब किसी काम का नहीं रहा। खासकर ईरान की तरफ से इसके समर्थन में सबूत दिए जा रहे हैं, वहां की मीडिया में बातचीत की जा रही है कि आयरन डोम जो है वो किसी काम का नहीं रहा। तो क्या सच में ऐसा है? क्या सच में आयरन डोम फेल हो गया है या कमजोर पड़ रहा है वो दुश्मनों के हमलों से बचाने के लिए? तो आज के इस एपिसोड में मैं इसी दावे का सच आपके सामने लेकर आने वाला हूं।
इजराइल की तरफ बढ़ने वाली हर मिसाइल, हर रॉकेट, हर मोटार पर नजर रहती है इसकी। अपनी तरफ बढ़ते हर खतरे को लेकर यह बेहद अलर्ट रहता है। खतरे को भांपते ही एक के बाद एक करके कई मिसाइलें दागता है और दुश्मन के छोड़े गए रॉकेट, मिसाइल और मोटार को हवा में ही चुन चुन कर मार गिराता है। यह है इजराइल का air defence system Iron Dome. अपने नाम के मुताबिक यह सच में इजराइल के लिए आयरन डोम का काम कर रहा है। यहां तक कि दुनिया भर को हथियार बेचने वाले अमेरिका ने भी इजराइल से दो आयरन डोम सिस्टम खरीदे हैं। लेकिन अभी भी यह डिफेंस सिस्टम सवालों के घेरे में है। कहा जा रहा है कि आयरन डोम नाकाम हो रहा है। इन आरोपों के पीछे की वजह जानने के लिए चलते हैं कुछ पीछे। 10 मई 2023 की सुबह इजराइल में सूरज भी नहीं उगा था, लेकिन सारा आकाश रोशनी से जगमगा रहा था। देश के कई इलाकों में तेज सायरन की आवाज सुनाई दे रही थी। न तो इजराइल के लोगों के लिए रोशनी नहीं थी, न ही सायरन की आवाज। फिलिस्तीन के गाजा स्ट्रिप से इजराइल के कई शहरों में रॉकेट्स की बारिश हो रही थी। गाजा पट्टी से छोड़े जा रहे ये रॉकेट इजराइल के सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट के शहरों को निशाना बना रहे थे। बॉर्डर के करीब की बात छोड़िए, गाजा पट्टी से छूटे ये रॉकेट इजराइल की पुरानी राजधानी तेल अवीव और मौजूदा राजधानी यरूशलेम तक पहुंच रहे थे।
ये रॉकेट भले ही तेल अवीव और जेरूशलम के आसमान तक पहुंचे, लेकिन गिर नहीं सके, क्योंकि इन रॉकेट्स और इजराइल के बीच था आयरन डोम का कवच। आयरन डोम ने जैसे ही गाजा पट्टी से छोड़े गए रॉकेट्स को इंटरसेप्ट किया, वैसे ही बिजली की रफ्तार से उस पर रिएक्ट भी किया इस सिस्टम ने। आयरन डोम से निकली इंटरसेप्टर मिसाइलें इस्लामिक जिहाद के रॉकेट्स पर झपट पड़ी, उन्हें तबाह कर दिया।
इजराइल के आसमान का मंजर जितना हैरान करने वाला था, उतना ही खतरनाक भी। सांप की तरह बलखाती अनगिनत मिसाइलें जब सामने से आ रहे रॉकेट से टकराती थीं तो पूरा आसमान लाल रोशनी से नहा जाता था। इसके साथ ही लगातार बज रहा सायरन भी दिलों में खौफ भर रहा था।
Tel Aviv, Old Jaffa, Jerusalem, Rehovot, Ashdod, Ashkelon, हर जगह एक जैसी तस्वीर। इजराइल के लोग इस हमले को लेकर सतर्क तो थे, लेकिन आयरन डोम की मौजूदगी की वजह से थोड़े बेफिक्र भी थे। लेकिन इस बार आयरन डोम गच्चा खा गया। 11 मई को गाजा पट्टी से छोड़े गए सैकड़ों रॉकेट्स में से तीन ने आयरन डोम को धोखा दे दिया। इजराइल की तीन अलग अलग जगहों पर यह रॉकेट जाकर फट गए। इनमें से एक रॉकेट रेवोट इलाके में इस बिल्डिंग पर गिरा। इमारत का एक बड़ा हिस्सा तबाह हो गया। एक महिला की मौत हो गई। एक रॉकेट शोकेदा में गिरा, जहां गाजा से ही आकर दो मजदूर रह रहे थे। इस धमाके में एक की मौत हो गई। इजराइल के रिहायशी इलाके में गिरे इन रॉकेट्स ने आयरन डोम को कटघरे में खड़ा कर दिया। इजरायली डिफेंस फोर्स भी सकते में आ गई। फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद के लिए बड़ी बात थी, लेकिन ईरान की तरफ से जिस तरह का रिएक्शन आया वो चौंकाने वाला था। खुलकर तो नहीं, लेकिन ईरान ने भी आयरन डोम की नाकामी को लेकर खुशी जताई। Israeli news website the Jerusalem Post की इसी पंद्रह मई की इस खबर को देखिए, जिसमें एक एनालिसिस के हवाले से कहा गया है कि इजराइल के एयर डिफेंस सिस्टम को लेकर ईरान का ऑब्सेशन नजर आ रहा है। इसी खबर में आगे बताया गया है कि ईरान की मीडिया ने दावा किया है कि इजराइल ने अपना दूसरा air defence system David's Sling इस्तेमाल किया, जो बताता है कि आयरन डोम फेल हो चुका है।
अब सवाल यह है कि ईरान की तरफ से ऐसा क्यों कहा जा रहा है? देखिए, ये हम तो सब जानते हैं कि ईरान और इजराइल में ज़बरदस्त दुश्मनी है। दुश्मनी की वजह भी हम सबसे छुपी नहीं है। पर आयरन डोम द्वारा कुछ रॉकेट्स को इंटरसेप्ट नहीं कर पाने की खबर को ईरान का मीडिया इतना ज़्यादा तूल क्यों दे रहा है? इसकी वजह है वो रॉकेट्स जिन्हें फिलिस्तीन की तरफ से इजराइल पर फायर किया गया, वो जो रॉकेट्स दागे गए। फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद द्वारा दागे गए इन रॉकेट्स का नाम बद्र थ्री है और दावा किया जाता है कि ये जो बद्र थ्री रॉकेट्स हैं वो ईरान की तरफ से उन्हें मिले हैं।
ईरान और फिलिस्तीन में मौजूद आतंकी संगठनों के बीच संबंध बेहद पुराना है। हालांकि ईरान ने कभी खुलेआम ये नहीं माना कि उसने फिलिस्तीन में मौजूद संगठनों को हथियार दिए हैं, पर इस बात के पुख्ता सबूत मौजूद हैं कि ऐसा ईरान के द्वारा किया गया है। अमेरिका की एक संस्था है विल्सन सेंटर, इसे वहां के प्रेसिडेंट रहे वुड्रो विल्सन की याद में बनाया गया था। एक तरह से इसे अमेरिका का थिंक टैंक भी कह सकते हैं, क्योंकि यहां पर दुनिया भर में जो इश्यूज चल रहे होते हैं उन पर रिसर्च की जाती है, उन पर काम किया जाता है। तो विल्सन सेंटर ने 19 मई 2021 को एक रिपोर्ट पब्लिश की, जिसकी हेडिंग थी कि ईरान ने फिलिस्तीनी ग्रुप्स को रॉकेट्स ट्रांसफर किए हैं। ये रिपोर्ट फैबियन हिंज की थी। फैबियन हिंज का ऑफिशियल ट्विटर लिंक भी मैंने शेयर किया हुआ है, आप चाहें तो जाकर चेक कर सकते हैं। Fabian Hinz independent OSINT expert हैं, जो मुख्य तौर पर मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका में मिसाइलों की मौजूदगी पर रिसर्च करते हैं। फिलहाल वो International Institute for Strategic Studies के लिए काम करते हैं। इससे पहले भी वो कई नामी और रेपुटेड संस्थाओं में काम कर चुके हैं।
तो फैबियन हिंज ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि ईरान ने अपने संबंध हमास और फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद से 1980 में बनाए। उसके बाद से ही इन आतंकी संगठनों को ईरान की तरफ से फंडिंग की जा रही है, हथियार उपलब्ध कराए जा रहे हैं और साथ ही इन संगठनों को ट्रेनिंग भी दी जा रही है। ये संगठन ईरानी हथियारों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसकी पुष्टि इससे भी होती है कि फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद के अल कुद्स ब्रिगेड ने इजरायल पर हमले की जिम्मेदारी लेते हुए एक ट्वीट किया। इसमें उसने बद्र थ्री रॉकेट की तस्वीरें भी पोस्ट की हैं। इजरायली डिफेंस वेबसाइट के मुताबिक फिलिस्तीनी आतंकी साल 2019 से इस रॉकेट का इस्तेमाल कर रहे हैं। 250 किलो वॉरहेड के साथ ये अनगाइडेड रॉकेट 60 किलोमीटर तक तबाही मचा सकता है। हालांकि इजरायली डिफेंस फोर्स ने अब तक इस बात को कंफर्म नहीं किया कि गाजा पट्टी से जो रॉकेट छोड़े गए वो रॉकेट्स बद्र थ्री ही हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इन्हीं में से तीन रॉकेट्स इंटरसेप्ट होने से बच गए, जिससे इजरायल में जानमाल का नुकसान हुआ।
चलिए मान भी लेते हैं कि कुछ रॉकेट्स को आयरन डोम इंटरसेप्ट नहीं कर पाया, तो क्या इससे यह मान लिया जाए कि इसराइल का आयरन डोम अब किसी काम का नहीं रहा, वो फेल हो चुका है, अब वो मतलब कोई इस तरह का काम कर नहीं पाएगा, वो बचा नहीं पाएगा क्या इसराइल को? इसका जवाब देने से पहले ये समझना ज़्यादा ज़रूरी है कि आयरन डोम काम कैसे करता है, क्योंकि इसी से आपको पता चलेगा कि क्यों आयरन डोम को दुनिया के best short range air defence system का खिताब हासिल है।
पिछले 12 साल से ये डिफेंस टेक्नोलॉजी इजरायल की रक्षा कर रही है। इसका सक्सेस रेट ही इसके शानदार होने की गवाही दे रहा है। दुनिया के बड़े से बड़े देश भी इजरायल की इस टेक्नोलॉजी की दाद देते हैं। साल 2015 में America, Canada, Netherlands, Germany, Britain, Poland, Italy और ग्रीस ने अपने टॉप एयरफोर्स कमांडर्स को इजरायल भेजा था ये जानने के लिए कि आखिर आयरन डोम इतना सटीक कैसे है। इसके बाद अमेरिका ने 2019 में इजरायल से आयरन डोम खरीदा। आयरन डोम एक मल्टीपर्पज कॉम्बैट सिस्टम है जो रॉकेट्स, मिसाइल्स, ड्रोन्स, हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट्स को भी मार गिराने में सक्षम है। आयरन डोम तीन स्टेज में काम करता है। इसका पहला स्टेज रडार होता है। अलग अलग जगह पर लगी रडार इजरायल की तरफ आने वाले थ्रेट्स को इंटरसेप्ट करते हैं, उसकी डिटेल कंट्रोल सिस्टम को भेजते हैं। सिक्योर्ड वायरलेस कनेक्शन के जरिए भेजे गए ये मैसेज ना तो इंटरसेप्ट किए जा सकते हैं, ना ही इनमें कोई छेड़छाड़ हो सकती है। दूसरा स्टेज है कंट्रोल सिस्टम। रडार से सिग्नल मिलने के बाद कंट्रोल सिस्टम थ्रेट्स को एनालाइज करने में जुट जाता है। सबसे पहले ये सिस्टम अपने नागरिकों को सावधान करने के लिए सायरन बजाता है। इसके सायरन पूरे देश में लगाए गए हैं। सायरन बजते ही लोगों के पास सड़क किनारे बने बंकरों में या किसी दूसरी सुरक्षित जगह जाने के लिए 30 से 90 सेकंड का वक्त रहता है। इस बीच सिस्टम यह भी देखता है कि जो मिसाइल या रॉकेट आ रहे हैं वो कहां गिर सकते हैं। अगर वो कोई रिहायशी इलाका है या कोई महत्वपूर्ण इमारत है तो वो जगह ये सिस्टम रिएक्ट करता है उस पर। ये सिस्टम काम पलक झपकते ही पूरा करता है। थ्रेट डिटेक्ट होने के बाद ये लॉन्चर को मिसाइल लॉन्च करने का मैसेज भेजता है। आयरन डोम का तीसरा और आखिरी स्टेज है मिसाइल लॉन्चर। कंट्रोल सिस्टम से कमांड मिलते ही लॉन्चर मिसाइल फायर कर देता है। कंट्रोल सिस्टम से ये गाइडेड मिसाइलें आने वाले थ्रेट्स की तरफ बढ़ती हैं और उससे टकराकर या उसके पास जाकर, जिसे हम प्रॉक्सिमिटी फ्यूज कहते हैं, वहां जाकर फट जाती है। इससे दुश्मन की मिसाइल या रॉकेट हवा में ही नष्ट हो जाते हैं।
आयरन डोम एक मोबाइल डिफेंस टेक्नोलॉजी, यानी इसे आर्मी के ट्रकों के जरिए एक से दूसरी जगह न केवल आसानी से ले जाया जा सकता है, बल्कि ट्रक से ही ऑपरेट भी किया जा सकता है। दूसरी खासियत यह है कि चाहे भारी बारिश हो रही हो, आंधी तूफान चल रहा हो, भयानक गर्मी हो, कोई भी मौसम हो, ये हर वक्त दुश्मन की मिसाइलों को मार गिराने में सक्षम है। अब आपको ये भी बता दूं कि इजराइल को ऐसे एयर डिफेंस सिस्टम की जरूरत क्यों और कब पड़ी। ये जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि इजराइल को जब से बनाया गया, यानी कि इजराइल का जब से गठन हुआ है, उसके बाद से ही वहां पर लगातार जंग वाले हालात हैं। तो वो कहते हैं ना कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। तो ये जो मुहावरा है वो आयरन डोम के मामले में बिल्कुल सटीक बैठता है इजराइल के लिए।
साल 2006 में जब इजराइल और लेबनान के हिजबुल्लाह लड़ाकों के बीच जंग छिड़ी थी, तब इजराइल को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ था। हिजबुल्लाह की तरफ से छोड़े गए 4000 रॉकेट और मिसाइलों ने इजराइल में भारी तबाही मचाई थी। इसके बाद से ही इजराइल एयर डिफेंस की नई टेक्नोलॉजी डेवलप करने में जुट गया। इजराइल के राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम और इजराइल एयरक्राफ्ट इंडस्ट्रीज ने आयरन डोम की टेक्नोलॉजी डेवलप की। साल 2007 में इजराइल की डिफेंस मिनिस्ट्री ने इसको मंजूरी दे दी। केवल दो साल में यानी 2009 में इजराइल ने पहली बार आयरन डोम की टेस्टिंग की। इसके बाद साल 2011 में आयरन डोम की पहली बैटरी यानी पहला सेटअप इजरायली एयरफोर्स को सौंप दिया गया। 7 मार्च 2011 को आयरन डोम पहली बार इस्तेमाल किया गया। साल 2012 में पिलर ऑफ डिफेंस ऑपरेशन में आयरन डोम ने 400 मिसाइलों को इंटरसेप्ट कर मार गिराया। इसके बाद साल 2014 में ऑपरेशन प्रोटेक्टिव एज में आयरन डोम ने 700 मिसाइलों को इंटरसेप्ट किया। साल 2017 में इजराइल ने इसका नेवल वर्जन भी तैयार कर लिया। इजराइल की नेवी अब सी डोम से लैस हो गई है। तो 2019 में अमेरिका ने इजराइल से यह सिस्टम खरीदा, जिसे 2020 में ऑपरेशनल कर दिया गया।
अब आते हैं उस सवाल पर कि क्या अब आयरन डोम फेल हो चुका है, क्योंकि कुछ रॉकेट्स को वो इंटरसेप्ट नहीं कर पाया। तो इसका जवाब है कि बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि दुनिया का कोई भी वेपन सिस्टम 100% एक्यूरेट नहीं होता, उसकी एक्यूरेसी 100% नहीं होती। वो चाहे कोई भी डिफेंस सिस्टम हो, एस फोर हंड्रेड ही क्यों ना हो, उसमें कोई ना कोई लूप होल होता है। और आयरन डोम की अगर बात करें तो आयरन डोम का जो सक्सेस रेट है वो ये बताने के लिए काफी है कि क्यों इजराइल के दुश्मन इसके बारे में भ्रामक जानकारी फैला रहे हैं।
ऐसा करना इसलिए भी उनके लिए जरूरी है क्योंकि उनके लड़ाकों के हौसले पस्त ना हो जाएं।
इसी तीन मई को गाजा पट्टी से फिलिस्तीनी आतंकियों ने 21 रॉकेट इजरायल की तरफ छोड़े। इसके एक हफ्ते बाद इजरायली डिफेंस फोर्स यानी आईडीएफ ने ऑपरेशन शील्ड एंड एरो की शुरुआत की। इसमें गाजा में एयर स्ट्राइक कर फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद संगठन के तीन बड़े नेताओं को मार गिराया गया। इससे बौखलाए आतंकियों ने इजरायल पर रॉकेट की बारिश शुरू कर दी। पांच दिनों तक चली इस लड़ाई में गाजा पट्टी से चौदह सौ उनहत्तर रॉकेट दागे गए। आईडीएफ के मुताबिक इनमें से दो सौ इक्यानवे तो गाजा पट्टी में ही गिर गए, जबकि ग्यारह सौ उनतालीस रॉकेट इजरायली सीमा में घुसे। इनमें से चार सौ सैंतीस रॉकेट्स को आयरन डोम ने इंटरसेप्ट किया। ये वो रॉकेट थे जो रिहायशी इलाकों की तरफ बढ़ रहे थे। आयरन डोम ने इनमें से ज्यादातर मिसाइलों को मार गिराया। आयरन डोम की एक्यूरेसी का पता इस बात से चलता है कि इसका जो सक्सेस रेट है 95.6% है। लेकिन इन्हीं में से एक रॉकेट जो हमने आपको बताया रेवोट में एक बिल्डिंग पर गिर गया। ऐसा नहीं है कि आयरन डोम में किसी तरह की खामी नहीं आई थी, आई थी। आईडीएफ के spokesperson rear admiral Daniel Hagari ने कहा कि आयरन डोम में एक टेक्निकल फॉल्ट आया था। हमलावर मिसाइल को इंटरसेप्ट करने के बाद मिसाइल तो छोड़ी गई, लेकिन टारगेट को वो मिसाइल हिट नहीं कर सकी। बाद में इस फॉल्ट को ठीक कर लिया गया। कुछ रिपोर्ट्स ये भी बता रही हैं कि गाजा पट्टी से इस बार आतंकवादियों ने लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें छोड़ी, जबकि iron dome short range threats को काउंटर करने के लिए है। शायद यही वजह है कि इस बार इजरायल ने मिड लॉन्ग रेंज मिसाइल को इंटरसेप्ट करने वाले डेविड्स स्लिंग का इस्तेमाल किया।
तो कुल मिलाकर बात यह है कि फिलिस्तीनी आतंकियों के कुछ रॉकेट्स जो हैं वो इजरायली इमारत पर गिर गए, तो इसके गिरने से ना तो आयरन डोम पर सवाल खड़े किए जा सकते हैं, ना ही उसकी कैपेबिलिटी पर उंगली उठाई जा सकती है। आयरन डोम न केवल आज बल्कि आने वाले कई सालों तक दुनिया का सबसे कारगर एयर डिफेंस सिस्टम बना रहेगा। और अब तो इजरायल ने इसका नेक्स्ट जनरेशन सिस्टम भी बना लिया है, जिसका नाम है आयरन बीम। आयरन डोम की तरह ही यह भी एक एयर डिफेंस सिस्टम है, लेकिन इसमें दुश्मन के हमले को नाकाम करने के लिए मिसाइलें नहीं फायर की जाएंगी, बल्कि लेजर बीम के जरिए उन्हें नष्ट किया जाएगा। बहुत जल्द ही इजरायल आयरन बीम को अपने देश में अलग-अलग जगहों पर डिप्लॉय कर देगा। इसके बारे में मैंने अलग से एक वीडियो बना रखा है, आप जाकर Defence Detective पर देख सकते हैं। और इसके बाद जब आयरन बीम अपना काम स्टार्ट करेगा तो आपको आसमान में वो जो फिल्म है ना स्टार वॉर्स, उस जैसा नजारा देखने को मिलेगा। लेजर बीम से पलक झपकते ही दुश्मन के रॉकेट्स और मिसाइलें, जहाज, हेलीकॉप्टर सब खत्म हो जाएंगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हमारे द्वारा अपलोड किए गए हर नए वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंच जाए। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।